हेलो फ्रेंज मैं अनामिका मेरे कीचिन में आप सभी का श्वागत है फ्रेंज मैं आज बड़ा है यूनिक रेश्पी लेकर आए हूं इस रेश्पी का नाम है आलो चाट ए बड़े तो चलिए हम आलो चाट बनाना शुरू करते हैं आलो चाट बनाने के लिए जो इंग्रिनेश लिया है वो है चाट मेडियम साइज आलो जिसे हमने प्रेसर कुकर में दो भीशिल से भीशिल आने पड उबाला फिर छील के लिया है हरी थनिये को हमने बारिक काट लिया है दो हरी मिर्च को काट लिया है एक टमाटर को हमने बारिक बारिक काट लिया है दो छोटे ओनियन को हमने बारिक काट लिया है आगा इंच अजरत के टुकरे को हमने काट लिया है यहां पे हम कुकिंग आयल यूज करेंगे दो बड़े चमज हम टोमेटो केचप लिये हैं नमक श्वाद के अनुशार रेव चिल्ली पाउडर सेव हुर्चे अम्चुर पाउडर काला नमक और चार्ट मशाला अब हम गैश के तरफ चलेंगे गैश पे हमने एक कडाही रख लिया है अब हम गर्म को अन कर लेंगे कडाही गर्म हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक चमज तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे तेल गर्म हो चुका है अब हम इसमें आधा प्याल टाल देंगे आधा हम पच्चा मिक्स करेंगे प्याल को हम अच्छे से चला लेंगे और सांथ में हम डालेंगे अध्रक हडी मिर्च और इसे हम आधा मिनट तक भूनेंगे हमें प्याल को जादा सौफ नहीं करना है तो इसके हम चलाते हुए आधा मिनट तक भून लेंगे तो अब ध्यान से देखिए प्याल का सा गुलावी कलर सा हो गया है अब हम इसमें डालेंगे टमाटर तो हम आधा टमाटर डालेंगे थोड़ा सा हम बचा लेंगे कच्चा के लिए और इसे भी हम अच्छे से मेंच करेंगे अब हम इसमें डालेंगे नमक तो नमक हम अंदाल से ही डालेंगे क्योंकि चाड मसाला बेर ही नमक होता है और आधा मिनट तक हम त्याद के सांथ तमाटर में ढून लेंगे देख सकते हैं क्याल चमाटर चॉप हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे फोड़ा सा धनियां पत्ता और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे चाड बनाने में ज्यादा टाइम नहीं करता है तेवल हमें सब्दी भूनने में इतना टाइम करता है तो हमने प्याज टमाटर अद्रफ मिर्ज और धनियां पत्ता नमक की साथ खलका भून लिया है इसे हमें गल्ले नहीं रेना है अब हम इस इस्टेश के गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे एक से दो बड़ और चिला लेंगे क्यूंगी कराही अपनी गरम है तो यह अपना करा ही नॉर्मल हो गया अब हम आलू के तरफ देते हैं अब हम एक बड़ा सा बॉल लेंगे और उसमें हम आलू के पीछेश करेंगे इसे हम बीच से दो टुकड़ा करके और इसमें दो या तीन पार्ट करेंगे बड़ी आलू हो तो आप ज्यादा भी कर सकते हैं फिर हम इसे छ तो मैं आपको दिखा देती हूं ऐसे ही साइज के हमें आलू काट लेने हैं तो हम ऐसे ही सभी आलू को काट लेंगे तो हमने आलू को ऐसे बीज से काट के दो से तीन पार्ट में काटा और छोटे-छोटे किवस काट लिये हैं आप बड़ा या छोटा कर सकते हैं पर यही साइज सही रहता है आलू के लिए सभी यालू को हमने काट लिया है अब हम इसमें ड्राइ इंड्रिडियन्स एड करेंगे तो नमक हमने प्याज फ्राइ करते टाइम ही डाला था इसके लिए हम अंदाल से नमक डालेंगे इस बातों को आप दोंको ध्यान देना होगा ब्लैक सॉल्ट यानि की काला नमक अमचुल पॉडर तो यह चार्ट है इसके लिए हम चार्ट मसाला यहां पर दो चमस ढालेंगे इसी से तो चटपटा होता है अपना अलू चार्ट रेड चिली पॉडर आधा चमस हम डाल रहे हैं आपको ज्यादा तीखा पसंद है तो एक चमस कर लेजिए अब हम ध्राई मसाले के साथ एक बड़ अपने आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे दो बड़ी हमस टोमैटो केचप तो यहां पे इमली का भी चत्मी दे सकते हैं लेकि आज कल टोमैटो केचप सबके घड में अबलेबल रहता है और तो इसके लिए हमने यहां पे टोमैटो केचप यूज किया है अब हमने जो प्याल टमाटर प्राई किया था उसे भी इसमें डाल लेंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे साथ में हम डालेंगे कच्छा हडा धनिया प्याज टमाटर और इसे हम चाड के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमने शारे इंग्रियेंश को मिक्स कर दिया है अब हम इसमें डालेंगे सेव तो आधा सेव हम इसमें अभी मिक्स करेंगे और आधा हम डेकुरेशन के लिए रखेंगे अरे वह कितना सुन्दर चाड तैयार हो रहा है इसे बनाते ही मुमें पानी आ रहा है तो हमने शारे के इंग्रियेंश को अच्छे से मिक्स कर लिया है आलू चाड बनकर तैयार है अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे तो हमें प्लेट लेंगे और इसमें हम चाड को डालेंगे अब हम इसके ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा कच्छाप ब्याज थोड़ा सा धनिया बत्दा और थोड़ा सा हम इसके उपर सेव डालेंगे तो अपने चाड सर्व हो चुकी है खाने के लिए आलू की चलपटी चाड बनकर तैयार है यह बड़ा ही मज़ेदार बनता है इसे हमने इस पासी बनाया है तो इस रेस्पी को आप ज़रोर कीजिए आलू चाड तो बड़े बच्चे सभी पसंद करते हैं हम कहीं भी जाते हैं तो चाड देखके मुह में पानी आ जाता है इस चाड को आप घड़ पे जरूर बनाए अगर आज की मेरी चाड की रेस्पी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब् कमिन करना मत भूलिए धन्यवाद